हाई अवरिवन वेलकम टू दे चानल बिंग पर्सिस्टंट तो देखिए यूजी सी नेट एक्जाम 2022 की नोटिफिकेशन आ चुकी है इसलिए अलग-अलग टॉपिक्स जैसे की इंकम टैक्स, बिस्नेस एंद्वार्मेंट, बैंकिंग, मार्केटिंग, अलग-अलग दरग के जो दस टॉपिक्स है तो इसके बारे में आपको इस चानल पे अलग-अलग कॉंसेप्स के बारे में समझने को मिलेगा उसके लिए जरूर चानल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिससे उनको भी आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो हम जैसे की इंटरनाशनल ट्रेड की थियोरी को देख रहे थे तो इसलिए जो सेकंड थियोरी है, पहले तो हमने देखी थी मरकंटाइल थियोरी, अबलब थियोरी ओफ मरकंटालिजम थियोरी ओफ मरकंटालिजम की लिंक जो है, वो डिस्क्रिप्शन में दी रखी है तो ज़रूर आप उसको विजिट करिएगा नैक्स जो थियोरी है, Absolute Advantage Theory, जो Adam Smith ने दी है तो basically इस थियोरी के बारे में अगर जानना हो तो हम शुरुआत करते हैं तो शुरुआत करते हैं, Absolute Advantage Theory तो basically यहाँ पे यह जो थियोरी है, जो Adam Smith ने दी हुई है क्या बोला गया है इस थियोरी में The theory which focused on the ability of country to produce a good more efficiently than another nation मतलब एक country जो कुछ भी specialized product produce कर रही है दूसरे country के comparison में मतलब comparatively वो ज्यादा अच्छा production करती है या ज्यादा efficient production करती है कम time में ज्यादा produce करती है तो इस लिए इस theory को absolute advantage theory बोला गया है In hypothetical two country world if country A could produce good cheaper और faster और both than country B Then country A had advantage and could focus on specializing on producing that good मतलब क्या बुला गया है कि जैसे for example हम यहाँ पर एक simple example लेते है कि कोई भी एक for example एक singer है तो उस singer की जो speciality है वो क्या है singing करना उसको film production आईगा क्या उतना बेटर जितना उसको singing आता है तो नहीं और दूसरा जो है उसको film production जो है वो अच्छे से आता है तो वो film production वाला जो है तो वो अपना समय जो है वो ज्यादा तर singing कर सीखने में लगाएगा या फिर जो उसके पास already है मतलब film production का जो skill है उसको ही वो ज्यादा specialized way से develop परेगा तो obviously film production जो है वो अपनी strength पे जादा focus करेगा and singing वाला जो है वो अपनी singing पे जादा focus करेगा तो अब जब singing वाला अपने field में specialized है and film production वाला अपनी field में specialized है तो singing वाला जो है वो film production वाले को approach कर सकता है या फिर film production वाला singing वाले को approach कर सकता है कि मुझे आपकी film में गाने के लिए chance दो या तुम मेरी film में गाना चाहोगे क्या clear? So, दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे फिर एक cooperative वैसे या collaborative तरीके से एक दूसरे की service का इस्तेमाल करेंगे Okay, so that is the theory that I am going to explain you तो ऐसे बहुत सार एक्जामपल सम ले सकते हैं कि इन्होंने बोला है कि जो country एकड़म सस्ते में और बहुत ज्यादा पास्ट तरीके से कोई product अगर produce कर रही है तो वो अपने उस product में specialized बन सकती है और उस अपने product जो जिसमे specialized है तो वो export कर सकती है उस country को जो country इस product को produce करने में specialized नहीं है और जो country मतलब हमारे से ज्यादा बेटर या फिर fast या फिर अच्छे तरीके का और कम खर्चे में पोई product अगर produce कर रही है तो वो हमें बेच सकती है मतलब हम उस product को import कर सकते है क्योंकि हमारे पास उत्ता वो production की जो efficiency है उस production की नहीं है जो कि उस country के पास है तो ऐसे exchange way में ये trade चलता है जिसको हम absolute advanced theory के नाम से जाते हैं उसके बाद वो बोलते हैं अगर उस particular labor force को आप एक काम की बज़ा है बहुत सारी काम देदो तो वो एक particular काम अच्छे ढंक से नहीं करवाएगा वही अगर आप उस labor को एक की काम बार-बार करने के लिए अगर बोल रहे हो तो वो उस काम में specialized हो जाएगा होता है next is the minimization of aggregate real cost and efficient resource allocation through trade without strong consideration for comparative cost from basis of Adam Smith's model of absolute advantage in international trade क्या बोला गया है यहां पर कि जो भी cost आता है जो भी खर्चा आता है कोई भी product produce करने के लिए और जो जो resources available है अभी resources में क्या क्या आता है labor resource मतलब human resource जो काम करते है उसके बार financial resource आता है natural resources जिसको हम use करते जैसे raw material वगेरा तो यह सारी चीज़े है तो वह हम क्या कर सकते है कि comparative cost मतलब हम comparison हम जैसे कोई cheap खरेतनी के लिए जाते है तो हम दो चार जगह पे देखते उसकी price क्या है तो जहाँ पर हम cheap मतलब थोड़ा सस्ता और अच्छी quality का मिल जाए वहाँ पर purchase करते है तो यह normal rational customer की tendency होती है तो same same चीज़ जो है वह यहाँ पर applied की हुई है यही कहना है इस theory का तो अभी एक example से समझते हैं कि exactly absolute advantage theory क्या होती है तो basically देखिए अगर एक साल में US जो है दो कंट्री का हम यहाँ पर example ले रहे हैं US और इंडिया तो यहाँ पर दिया है कि output मत इतना production करता है और यहाँ पर चीज़े दी गई है car and mango ओके यह दो variable से हाँ पर हमने लिए है तो अगर हम US country के बारे में देखेंगे तो वो क्या कर रहे है कि 5 cars एक worker एक साल में प्रोड्यूस कर सकता है ओके पर वही पे US country जो है वो mango एक वरकर एक mango अतलब एक केजी mango प्रोड्यूस कर पाता है clear और इंडिया के बारे में अगर देखा जाए तो इंडिया का जो वरकर है तो वो दो cars प्रोड्यूस कर पाता है एक साल में but वो mango एक साल में 4 kg प्रोड्यूस कर पाता है तो clearly आप यहाँ पर देख सकते हो कि US किस में specialized है car produce करने में और जो इंडिया है वो किस में specialized है mango produce करने में तो इससे हमें ये पता चलता है कि इंडिया किस चीज को export करेगी US को mango को और US किस चीज को इंडिया को export करेगा तो cars को clear तो जो country जिस production में specialized है वो अपना जो export है वो उसमें बढ़ाएगी और अपना जो revenue है या foreign exchange है उसके तुरू अपनी country को डेवलप करेगी तो जिसको हम international trade बूलते हैं तो देखे इस theory के कुछ assumptions भी है जैसे कि यहाँ पर टू ही countries को consider किया है और टू ही commodities को consider किया है जैसे हमने यूएस और इंडिया and car and mango का example यहाँ पे लिया ठाथ तो इसको टू बाई टू का model भी बोल सकते हो आप उसके बाद free trade है मतलब यहाँ पे कुछ भी tarifs या taxes या बहुत सारी subsidies यहाँ पे included नहीं है free trade है then cost of product मतलब यहाँ पे जो production cost है वो mostly किस पे focused किया हुआ है तो labor cost मतलब labor को consider करके इस theory को बनाया गया है and उसके बाद last one is labor जो होता है तो वो उस particular country मतलब domestic country में अपनी home country में जो है वो mobile होता है मतलब यहाँ से वहाँ वो जा सकता है but US से इंडिया या इंडिया से US ऐसा possible नहीं है मतलब वो immobile है between the country okay domestically वो mobile है mobile यानि कि क्या एक जगह से दूसरी जगह easily वो shift हो सकते है या ट्रांसफर किये जा सकते है but between the country मतलब US to India and India to US ऐसा थोड़ा सा impossible है या फिर immobile हम बोल सकते है तो यही थी absolute advantage की theory I hope मैंने आपकी जो concept है वो अच्छी तरीके से clear करी होगी और अगर आपको कुछ भी doubts हो या कुछ अलग topics पर अगर वीडियो चाहिए हो तो ज़रूर आप बताईएगा comment box में मैं ज़रूर उस topic पर वीडियो बनाऊंगे बट अभी जो है हम theories का ही part cover कर रहे हैं इसके बाद जो आएगी वो होगी comparative advantage theory मतलब जो डेविड रिकार्डो ने दी है उस theory के बारे में हम जानने वाले हैं तो चानल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए thank you so much for watching stay safe stay healthy have a nice day ahead